Welcome to mcq channel. आज हम class 7 english का chapter number 2 a gift of chappals के mcq क्वेश्चन करेंगे, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, what is relation of Mridu with Tapi? जो मृदु थी उसका तापी के साथ क्या रिलेशन है? जो तापी है वो मृदु की ग्रैंड मदर थी, तो आंसर हो गया grandmother. To whom did Mridu live with? जो मृदु है वो किसके साथ रहती थी? वो अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ रहती थी। Who open the door? दरवाजा किसने खोला था? दरवाजा खोला था रुकुमनी ने। On getting a gift of chappals the beggar, जैसे ही भिखारी को चप्पलें मिली उन बच्चों ने, अगर आपने ये चैप्टर पढ़ा है, जैसे ही उन बच्चों ने उसे चप्पल दी, ही vanished in a minute. Vanish का मतलब हो गया लेके चंपत हो गया, गायब हो गया। मतलब उसको ये वाली बात पता थी कि इन बच्चों ने बिना किसी बड़े से पूछे मुझे ये चप्पल दे दी है, अगर हो सकता है कोई बड़ा यहाँ पे आ गया तो हो सकता है ये चप्पल मुझे वापस देनी पड़ जाए, इसलिए वो वहां से तुरंत चला गया। Where did Mridu live? Mridu कहाँ रहती थी? मद्रास। चिल्ड्रन हो सकता है एग्जाम में वो आपको मद्रास ना देके आपको ऑप्शन दे दे Chennai, C H E double N A I, तो चेन्नई का ही नाम मद्रास है, मद्रास ही चेन्नई है। What did children pour in coconut half shell? Children अगर आपने स्टोरी पढ़ी है तो आपको पता होगा जो बिल्ली का एक बच्चा था वो आ गया था, ठीक है, तो उसके लिए बच्चों ने छुपा के क्या रखा, शेल में, जो कोकोनट शेल होता है, दूध डाला था, तो राइट आंसर होगा milk. Who was inside the torn football? बच्चों ने घर बना दिया था फटी हुई फुटबॉल के अंदर, किसका? किटन। किटन होता है बिल्ली का बच्चा, बिल्ली के बच्चे को ही किटन बोला जाता है। Where did Mridu go with her grandmother? Mridu अपनी ग्रैंडमदर के साथ कहाँ गई थी? हर आंट्स होम, अपनी आंटी के घर। Who was waiting at the door? दरवाजे पे चिल्ड्रन आपने देखा होगा, हो सकता है आपके दरवाजे पे भी घर पे भिखारी आते हों भीख मांगने की, मुझे दो रोटी दे दो, आटा दे दो, तो जो पुअर बैगर था, गरीब भिखारी था, वो दरवाजे पे बैठा हुआ था। Who came to visit Rukumani के यहाँ कौन आया था? मृदु आई थी रुकुमनी के यहाँ अपनी ग्रैंडमदर तापी के साथ, तो मृदु और उसकी ग्रैंडमदर रुकुमनी के यहाँ घूमने आए थे।
Seeing the children curiosity quiet, curiously quiet Rukumani, जब रुकुमनी ने देखा कि बच्चे कुछ ज्यादा ही चुप हैं तो उसने क्या किया, she changed her question, उसने अपना जो क्वेश्चन है वो बदल दिया। चिल्ड्रन एक चीज यहाँ देखो, आपको यहाँ दिख रहा होगा mcq चैनल के साथ में लिखा हुआ है इंग्लिश बाबा। तो आप हो सकता है हमारे इंग्लिश बाबा चैनल को ऑलरेडी जानते हो। ये जो mcq चैनल है ये इंग्लिश बाबा का ही दूसरा चैनल है, तो दोनों चैनल को ही आप सब्सक्राइब करके रखना। इंग्लिश बाबा चैनल पे हम आपको हर चैप्टर के हर सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर नोट्स प्रोवाइड करते हैं और mcq चैनल पे हम आपको प्रोवाइड करते हैं mcq हर सब्जेक्ट के, ठीक है। What was Lalli learning to play? Lalli क्या सीख रही थी? लल्ली सीख रही थी वायलिन बजाना, तो राइट आंसर होगा violin. Rukumani did not seem to like Ravi being called. अब बच्चे रवि को चिढ़ा रहे थे क्या कह के, मंकी कह के, तो रुकुमनी को ये वाली बात अच्छी नहीं लगी कि बच्चे उसको मंकी मंकी कह के चिढ़ा रहे हैं। Where was the beggar sitting? Beggar का मतलब भिखारी। जो भिखारी था वो कहाँ बैठा हुआ था? वो बैठा हुआ था एक गार्डन के अंदर। What did the music master inquired about? Music master ने क्या बात पूछी? तो अगर आपने स्टोरी पढ़ी है, लल्ली को जो पढ़ाने आया था म्यूजिक टीचर, जो वायलिन बजाना सिखा रहा था, उसकी चप्पल गायब थी। तो उसने अपनी चप्पलों के बारे में पूछा कि भाई मेरी चप्पल कहाँ है, किसी ने देखी है क्या? According to music master what was the cost of that chappal? अब हालांकि जो म्यूजिक मास्टर की चप्पल थी वो कोई खास नहीं थी, पुरानी सी थी, लेकिन उसने ये दिखाया कि भाई मेरी जो चप्पल है वो इतनी महंगी है जितना कि मतलब मैं लल्ली को ट्यूशन पढ़ाता हूँ, म्यूजिक सिखाता हूँ, पूरे महीने की फीस के बराबर है। The grandmother took Mridu. Grandmother Mridu को कहाँ लेके आई थी? रुकुमनी के घर, जो कि उसकी आंटी थी। The pair of chappal was, जो पेयर था चप्पलों का उस पर क्या लगी हुई थी? डस्ट लगी हुई थी, धूल से भरी हुई थी, वो गंदी सी हो रही थी। The chappals were given to the beggar because, बच्चों ने जो चप्पल है वो भिखारी को दे दी थी, क्यों? Because the children had taken pity. Pity का मतलब होता है दया। बच्चों को दया आ गई थी क्योंकि जो भिखारी के जो पैर थे उनमें छाले पड़ रहे थे और उसके पास ना कोई जूता चप्पल नहीं था। चिल्ड्रन अभी तक आपने इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो यार आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज एक लाइक कर देना। अगर इस वीडियो से आपको वैल्यू मिलती है तो प्लीज यार एक लाइक कर देना। मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। Thank you guys.
Mridu told Rukumani all about the chappals because Mridu ने रुकुमनी को चप्पलों की पूरी कहानी बता दी कि भाई हम तो ऐसे ऐसे भिखारी देखा था और बेचारे के पास चप्पल नहीं थी तो हमने उसे दे दी। क्यों बता दिया? Because she thought Rukumani won't be so angry if she knew the truth. उसको लगा कि आंटी को ज्यादा गुस्सा नहीं आएगा क्योंकि बच्चों ने एक नेकी का काम किया, एक अच्छा काम किया है, क्योंकि भिखारी के पास चप्पल नहीं थी और उसके पैरों में छाले भी पड़ रहे थे, इसलिए हमने उसको दे दी। तो इसलिए उसको लगा कि जो आंटी है वो गुस्सा नहीं करेंगी। The chappals given to the music master. अब रुकुमनी को म्यूजिक मास्टर को नई चप्पल देनी पड़ी, जिससे वो, अब देखो जो म्यूजिक टीचर था उसकी चप्पल तो कुछ इस तरह की थी, पुरानी सी थी, ओल्ड थी, लेकिन जो उसे चप्पल मिली वो बिल्कुल नई थी। तो जिससे म्यूजिक टीचर अंदर ही अंदर क्या हो गया, प्लीज मतलब खुश हो गया। The chappals of music teacher were, जो म्यूजिक टीचर की असली चप्पल थी जो उन्होंने भिखारी को दे दी थी बच्चों ने, वो सचमुच में कैसी थी, वो बहुत पुरानी धुरानी थी, old. Where did Ravi hide the kitten? Ravi ने जो बिल्ली का बच्चा था उसको कहाँ छुपा दिया था? घर के बैकयार्ड में छुपा दिया था, सही बात है। Behind the thick bitter berry bush, जो झाड़ी लगी हुई थी उसके पीछे, और एक फुटबॉल के अंदर उसका घर बना दिया था फटी हुई। तो राइट है ये तीनों ऑप्शन, तो राइट आंसर होगा हमारा ऑल ऑफ दीज, ठीक है, याद रखना। Dash was the little kitty's name. Little kitty का नाम क्या रख दिया था उन्होंने? Mahendra. The cat was a descendant from, descendant का मतलब होता है चिल्ड्रन वंशज, तो वो किसकी वंशज थी उनके हिसाब से? पल्लवा डायनेस्टी की। The cats were worshipped in, जो बिल्लियां हैं उनकी पूजा कहाँ पे होती थी? इजिप्ट में। The sound that comes from Lalli's violin was, Lalli जब वायलिन बजाना सीख रही थी, अब मास्टर जब बजाते थे वो तो अच्छी आवाज निकलती थी, लेकिन जब लल्ली बजाती थी क्योंकि वो नया नया सीख रही थी तो क्रीचिंग यानी बहुत गंदी सी खराब कर्कश आवाज आती थी। The beggar spread his upper cloth under the neem tree too. Children आपने देखा होगा कई बार भिखारी क्या करते हैं, अपने बैठ जाते हैं और सामने एक कपड़ा सा रख लेते हैं ताकि लोग आए और उनको यहाँ पे दो रुपए पांच रुपए कुछ दे के चले जाएं, ठीक है। To wait for alms, alms का मतलब होता है ताकि वो जो भी भीख मिले वो उस पर रख ले। These should fit you sir, please put these, oh I am so sorry, my son has been naughty. तो रुकुमनी क्या कह रही है म्यूजिक टीचर से कि मेरा ब-, मेरे बच्चा बहुत शरारती है सर, आप ये वाली नई चप्पल ले लो, ठीक है। तो रुकुमनी ने जो चप्पल दी, Rukumani offered chappals that were new. Music teacher को पुरानी चप्पल गई और नई चप्पल उसको मिल गई। The music master inquired of Lalli if she had seen his. Music master ने लल्ली से क्या पूछा, क्या तुमने मेरी चप्पल देखी, मेरी चप्पल कहाँ गई? Who was learning to play the violin, कौन सीख रहा था वायलिन बजाना? लल्ली सीख रही थी। तो राइट आंसर है Lalli.
The secret was not shared as, कौन सा सीक्रेट? क्योंकि बच्चों ने घर पे ही एक बिल्ली का बच्चा पाल रखा था और वो जानबूझ के इसको बड़ों से छुपा रहे थे, क्योंकि the elders did not like any kitten, जो घर के बड़े लोग थे उनको बिल्ली पसंद नहीं थी। आपने भी देखा होगा चिल्ड्रन, जब हम छोटे थे हम मम्मी से कहते थे मम्मी ये पिल्ला ले लो, ये बिल्ली रख लेते हैं, ठीक है, तो मम्मी म-, कई बार मना कर देती थी। Ravi spoke high of MP Poonal की बहुत तारीफ कर रहा था, क्यों? क्योंकि वो इम्प्रेस करना चाहता था मृदु को, to impress Mridu. The cats were worshipped in, cats की पूजा कहाँ होती थी? इजिप्ट में। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। What did the children pour into the coconut half shell for kitten? बिल्ली का जो बच्चा था उसके लिए बच्चों ने जो कोकोनट शेल था उसके, उसमें क्या रखा? उसके लिए मिल्क रखा था, दूध रखा था, वाटर रखा था या लेमन जूस रखा था? देखूंगा कितने बच्चे मुझे कमेंट में राइट आंसर देंगे। आप चाहो तो अपने कमेंट में ए, बी या सी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो I hope मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.